दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करते। दोस्तों खतरा अभी टला नहीं, चक्रवात वायु गुजरात के कच्छ तट पर दे सकता है दस्तक। जी हाँ दोस्तों, चक्रवात वायु ने अपना मार्ग बदलने और गुजरात के कच्छ तट पर दस्तक देने की संभावना है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सचिव एम राजीवन ने बताया है कि वायु के 16 जून को अपना मार्ग बदलने और 17-18 जून को कच्छ में दस्तक देने की संभावना है। राजीवन ने बताया है कि चक्रवात की प्रचंडता घटने की संभावना है। यह चक्रवात या डीप डिप्रेशन के तौर पर तट पर दस्तक दे सकता है। उन्होंने बताया है कि गुजरात सरकार ने चक्रवात के मार्ग को बदलने के लिए पूरी जानकारी दी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि चक्रवात वायु को गुरुवार को ही गुजरात तट में दस्तक देनी थी, लेकिन उसने गुरुवार और बुधवार के दरमियान रात में अपना मार्ग बदल लिया था। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ट्रैफिक नियम तोड़ना पड़ेगा महंगा, देना होगा 5 गुना ज्यादा जुर्माना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कार या बाइक ड्राइव करते हैं तो आपके लिए खबर जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि ट्रैफिक नियम की अनदेखी करने से आपको काफी महंगा पड़ सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने नए ट्रैफिक नियम की अधिसूचना जारी कर दी है, जो आज से लागू हो जाएगा। इसके तहत ट्रैफिक नियम तोड़ने से पहले के मुकाबले 5 गुना ज्यादा जुर्माना देना होगा। उत्तर प्रदेश कैबिनेट में हाल ही में मोटर व्हीकल एक्ट के तहत यह बदलाव किया है, जिसमें मोटर व्हीकल एक्ट के तहत ट्रैफिक नियमों को तोड़ने पर जुर्माना राशि को बढ़ाया गया है। वहीं अब सरकार इसके बारे में अधिसूचना जारी कर दिया है, जो आज से लागू हो जाएगा। आपको बता दें कि सरकार ने यातायात संबंधी नियम को तोड़ने पर जुर्माना दोगुनी से लेकर के 8 गुना कर दिया है। इससे पहले हेमलेट बाइक चलाने वाले या फिर सीट बेल्ट कर कार चलाने पकड़े जाने पर 100 रुपए का जुर्माना लगता था, अब 500 रुपए देना होगा। दोबारा पकड़े जाने पर आपको 1000 रुपए देना होगा। आपको बता दें कि नए नियम के तहत रजिस्टर नंबर के वाहन चलाने के लिए 300 की जगह 500 रुपया जुर्माना देना होगा। वहीं ड्राइविंग के दौरान फोन पर बात करने और बिना हेलमेट के वाहन चलाने पर 500 की जगह अब 1000 रुपया देना होगा। इसके अलावा वीवीआईपी नंबर की फीस में भी इजाफा किया गया है। अब फोर व्हीलर के लिए वीवीआईपी नंबर लेने के लिए 15,000 रुपए से 1 लाख रुपए देना होगा, जबकि टू व्हीलर के लिए 2 से 3,000 रुपए ज्यादा देना होगा। रॉन्ग राइट ड्राइविंग के लिए जुर्माना राशि 500 रुपए से बढ़ाकर के 1000 रुपए कर दिया गया है। रेड लाइट तोड़ने पर 100 रुपए के बजाय अब 300 रुपए चुकाना पड़ेगा। रेड ड्राइविंग करते समय पकड़े जाने पर 2500 से लेकर के अब आपको 10,000 रुपए तक चुकाना पड़ेगा पैसा। ज्यादा आवाज करने वाले साइलेंसर और तेज आवाज वाले प्रेशर हॉर्न लगाने पर जुर्माना 2000 रुपए से बढ़ाकर के 4000 रुपए कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जय श्री राम का नारा लगाना हो मौलिक अधिकार, कलकत्ता हाईकोर्ट ने याचिका दायर। जी हाँ दोस्तों, कलकत्ता हाईकोर्ट ने जय श्री राम का नारा लगाना मौलिक अधिकार घोषित किया जाए, इस संबंध में याचिका दायर की गई है।
याचिका में मांग की गई कि पश्चिम बंगाल में जय श्री राम का नारा लगाने वाले लोगों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जा रही है। ऐसे में कोर्ट को इस मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए। हालांकि कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई को स्थगित कर दिया है और चार सप्ताह बाद इसकी सुनवाई होगी। आपको बता दें कि मुख्य न्यायाधीश टीबीएम रामकृष्णन की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने मामला याचिका दायर करते हुए वकील पार्थ घोष ने बताया कि जय श्री राम का नारा लगाना नागरिकों का मौलिक अधिकार घोषित होना चाहिए। खबरों का हवाला देते हुए कोर्ट ने कहा है कि भगवान राम का नारा लगाए या फिर किसी पूजा अर्चना करने वालों के खिलाफ कोई भी दंडात्मक कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। यह कोई कानून नहीं है। ऐसे में कोर्ट को इस मामले में तत्काल हस्तक्षेप करना चाहिए और इस संबंध में दिशा निर्देश जारी भी होना चाहिए। आपको बता दें कि कोर्ट ने मामले की तत्काल कार्रवाई से इनकार करते हुए मामले की सुनवाई चार सप्ताह के बाद करने के लिए कहा है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले ही bjp कार्यकर्ताओं ने तृणमूल congress अध्यक्ष और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के काफिले पर रोकने का प्रयास करते हुए जय श्री राम के नारे लगाते हुए विरोध जताया था। विरोध प्रदर्शन को लेकर के ममता बनर्जी ने सख्त कार्रवाई करने का आदेश भी दिया था। इसके बाद ममता बनर्जी के विरोध में देश भर में प्रदर्शन के दौर चल रहे हैं। ऐसे में जय श्री राम लिखे हुए पोस्टकार्ड और वाराणसी के संतों को रामचरितमानस की प्रतियां भी डाक के द्वारा भिजवाई गई थी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है बिहार के मुजफ्फरपुर में रहस्यमय चमकी बुखार का कहर बढ़ती जा रही है। चमकी बुखार से अब तक बासठ बच्चों की मौत हो चुकी है। जी हां दोस्तों, बिहार के मुजफ्फरपुर में रहस्यमय चमकी बुखार का कहर बढ़ता ही जा रहा है। चमकी बुखार से अब तक बासठ बच्चों की मौत हो गई है। यहाँ के विभिन्न अस्पतालों में भर्ती नौ और बच्चों की दम तोड़ दिया है। इस समय मुजफ्फरपुर में सौ से ज्यादा बच्चे बीमार अस्पताल में भर्ती हैं। मुजफ्फरपुर के सबसे बड़े अस्पताल श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल के पिछले कई दिनों से हो रही है बड़ी संख्या में बच्चों के इलाज जारी है। जांच के बाद वही बीमारी सामने आई, जिसके बाद देश में चिंता बढ़ गई है। इस बच्चों की चमकी बुखार यानी एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम के लक्षण पाए गए हैं। इसके अलावा अस्पताल में बावन बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि मुजफ्फरपुर में एक और बड़े हॉस्पिटल केजरीवाल मातृ सदन में दस बच्चों की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि डॉक्टरों का कहना है कि ज्यादातर बीमार बच्चों के लक्षण एक जैसे ही दिखते हैं। बुखार, उल्टी, शरीर में शुगर लेवल गिरना और ज्यादातर बच्चों में बीमारी की खतरा लक्षण सुबह से ही दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि इसके बुखार के क्या लक्षण होते हैं। जी हां दोस्तों, बुखार में उल्टी होना, शुगर लेवल को गिर जाना और सुबह से वक्त बुखार लगना। आपको बता दें कि इस रहस्यमय बुखार का तिलिस्मी आखिर क्या है। यह बीमारी यहां कई दशकों से चल रही है। जांच के लिए कई देशों से टीमें भी यहां आ चुकी है। इस तरीके के शोध हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है आखिरकार ये बीमारी क्यों होती है। और खास बात यह है कि आखिर यह ऐसे समय में ही क्यों होती है। आखिरकार लगातार कोशिशें जारी है, लेकिन जिस तरीके से इस समय बीमारी से गंभीर रूप से धारण कर लिया है, मेडिकल साइंस के साथ साथ मुजफ्फरपुर प्रशासन और बिहार सरकार के लिए बड़ी चुनौती साबित हो रही है।